गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों। बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं class 12 का chapter Lost Spring, जिसे लिखा है अनीस जंग ने। बच्चों, ये Lost Spring है क्या? लॉस्ट मीन्स खोया हुआ और स्प्रिंग मतलब बसंत। तो क्या बसंत खो गया है? ना ना, बसंत नहीं खोया है यहाँ पे। यहाँ बसंत सिंबल है, सिंबलाइज कर रहा है बचपन को। बचपन खो गया है यहाँ पर। वो कैसे खो गया है बचपन? देखो बच्चों, due to poverty and lack of education, यानी कि शिक्षा की कमी और गरीबी के कारण जो फैमिलीज़ होती हैं, पुअर फैमिलीज़, वो अपने बच्चों को लेबर के लिए भेज देती हैं और उनके जो छोटे-छोटे काम होते हैं वो उनकी फैमिली की इनकम को सपोर्ट करते हैं। और आपको पता है कि उनके लिए सिर्फ दो टाइम का खाना बहुत मैटर करता है, इसलिए वो अपने छोटे-छोटे बच्चों को काम पे भी लगा देते हैं। यहाँ पे जो राइटर हैं वो टू डिफरेंट वर्ल्ड्स के बारे में बात कर रही हैं। ये डिफरेंट वर्ल्ड्स हैं, the world of rag pickers and the world of bangle makers. उनकी लाइफ के बारे में उन्होंने एक लाइफ जो है डिस्क्रिप्शन दिया है यहाँ पर, जो कि बहुत ही मिजरेबल और डिप्लोरेबल कंडीशंस को यहाँ बता रहा है कि कैसे वो मिजरेबल लाइफ अपनी जी रहे हैं। She focuses on, on the children who are doing menial and dangerous task. मतलब वो फोकस करती हैं ऐसे बच्चों पर जो बहुत ही मतलब छोटे-छोटे काम और बहुत ही डेंजरस काम कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? To support the income of their families, कि अपनी फैमिलीज़ की इनकम को वो सपोर्ट कर पाएँ। तो चलिए हम इसका फर्स्ट पार्ट करते हैं आज। और मैंने बहुत सारी छोटी-छोटी लाइंस में पूरा chapter कवर करने की कोशिश की है। जल्दी-जल्दी से अपने नोटबुक्स लीजिए, पेन्स लीजिए और इन नोट्स को लिखना शुरू करिए और आपको बहुत सारे क्वेश्चंस के आंसर मिलने वाले हैं यहाँ पर। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये फर्स्ट वर्ल्ड है हमारा, जो कि यहाँ राइटर बता रही हैं रैग पिकर्स का, हम उसके बारे में बात करते हैं। Sometimes I find a rupee in the garbage. कभी-कभी मुझे कचरे में, गार्बेज मीन्स कचरे में एक रुपया मिल जाता है। ये आई है यहाँ पर हमारा साहिब आलम, जो कि क्या है, Sahib was a young rag picker boy. Sahib एक छोटा सा रैग पिकर बॉय है, कचरा बीनने वाला लड़का। His family come from Dhaka. उसकी फैमिली कहाँ से आई है? ढाका से आई है। ढाका है बांग्लादेश की राजधानी। अब क्यों आई उसकी फैमिली, रीज़न क्या था, क्वेश्चन बनता है। कहाँ से आई? बांग्लादेश से, ढाका से। क्यों आई? Because there were many storms that swept away their fields and homes. क्योंकि बहुत सारे वहाँ तूफान आए जो कि उनके खेतों और उनके घरों को बहा कर ले गए। उनका सब वहाँ पे ख़त्म हो गया, उजड़ गया। That's why they had to come in India. At present they live in Seemapuri. अब इस समय वो कहाँ पर रह रहे हैं बच्चों? सीमापुरी में, a place on the border of Delhi. और ये सीमापुरी कहाँ है? दिल्ली के बॉर्डर पर, दिल्ली की सीमा पर ये सीमापुरी बसा हुआ है। Sahib used to search for something valuable or a coin in a garbage heap. अब साहिब क्या करता था? साहिब सर्च किया करता था कुछ वैल्यूएबल, कि कचरे के ढेर में से कुछ उन्हें कीमती सामान मिल जाए, कोई सिक्का मिल जाए और वो उसका, उसको बेचकर अपना सर्वाइव कर सकें, अपनी आजीविका चला सकें। Author advised him to go to school and Sahib also wanted to go to school. अब ऑथर ने उसे क्या एडवाइस दी? ऑथर ने उसे कहा कि तुम्हें स्कूल जाना चाहिए, you should go to school. And Sahib ने, साहिब भी जो है वो स्कूल जाना चाहता था, उसने भी कहा हाँ। One day the author asked him if he would come if he, if she started a school. तो एक दिन लेखिका एक्चुअली क्या है कि अपने घर के बाहर रैग पिकिंग के लिए वो आते थे तो वो उनसे बात कर लिया करती थी, because she was a social activist. तो वो उनसे पूछती थी कि क्या तुम मेरे स्कूल में आओगे अगर वो एक स्कूल स्टार्ट करेगी तो? ही रिप्लाइड पॉजिटिवली। उसने मतलब बिल्कुल सकारात्मकता से उत्तर दिया, हाँ, कहा हाँ बिल्कुल मैं आऊँगा। He showed his willingness but he couldn't go to school. He showed his willingness, उसने अपनी इच्छा दिखाई स्कूल जाने की, but he could not go to school. वो जा नहीं पाया। वो बार बार आकर पूछता था राइटर से कि क्या आपने अपना स्कूल बना लिया? तो वो कहती थी कि नहीं, स्कूल बनाने में तो बहुत लंबे समय लग जाता है। अब राइटर ने उसे कह तो दिया था, बट ऐसी बातें, ऐसे वादे उनके एक जो, उनका जो ब्लीक वर्ल्ड है, उनके अंधेरे संसार का ये हिस्सा होते हैं। तो साहिब फुल नेम, अब आगे चलते हैं हम। साहिब का फुल नेम क्या है? तो साहिब आलम। जब राइटर उससे पूछती है तुम्हारा फुल नेम क्या है, तो वो बताता है साहिब आलम। साहिब आलम का मीन्स क्या है बच्चों, ये इंपॉर्टेंट है, लॉर्ड ऑफ द यूनिवर्स. इसका मतलब है ब्रह्मांड का देवता, ब्रह्मांड का साहिब। It is very hard to believe it, ये बड़ा मुश्किल है विश्वास करना, that he was a poor rag picker, how could he be the lord of the universe. तो ये उसके लिए बहुत मुश्किल था बिलीव करना कि वो तो एक बेचारा पुअर सा रैग पिकर है, वो कैसे यूनिवर्स का लॉर्ड हो सकता है। These poor boys go about without shoes, chappals because they could not afford to buy it. ये जो छोटे छोटे लड़के थे गरीब, ये घूमते रहते थे विदाउट शूज़, बिना शूज़ के, बिना चप्पलों के, नंगे पैर, बेयर फुटेड होते थे ये, because they could not afford, क्योंकि वो इतने गरीब थे, they are too poor to buy their shoes. वो शूज़ खरीद नहीं पाते थे। वो शूज़ पहनते तो थे लेकिन वो डिस्कार्डेड शूज़ पहनते थे। डिस्कार्डेड मतलब त्यागे हुए, जैसे हम लोग फेंक देते हैं जो उनके, उनको यूज़फुल नहीं लगता है तो गली में फेंक देते हैं। तो कभी-कभी तो उन बच्चों के एक पैर में एक, एक अलग शूज़ और दूसरे पैर में अलग शूज़ पहना, आ, पहना होता था, एक अच्छे सा जमा हुआ पेयर नहीं पहना होता था।
और ये था ड्यू टू पावर्टी, गरीबी के कारण। और कई जगह तो लेखिका बताती है कि इस गरीबी को वो परंपरागत, परंपरा का नाम दे देते हैं कि हाँ जी हमारे यहाँ तो नंगे पैर चलने की परंपरा ही है, और ऐसी बातों से वो अपनी पावर्टी को कवर कर लेते हैं, ढक लेते हैं। अब यहाँ पे राइटर बात करती हैं Seemapuri. Seemapuri is a place where the rag pickers lived, जहाँ रैग पिकर्स रहते थे। Seemapuri is miles away from Delhi. आपसे एक क्वेश्चन भी आ सकता है ये कि सीमापुरी के बारे में बताइए, तो सुन लीजिए आप और लिखिए। सीमापुरी जो है दिल्ली से माइल्स अवे थी, मतलब दिल्ली के अंदर भी थी और लेकिन आउट ऑफ सिटी जैसे कुछ कॉलोनियाँ बस जाती हैं, ये अनधिकृत कॉलोनी थी। Because this area lacks all the basic facilities, क्योंकि ये जो एरिया था वो बेसिक फैसिलिटीज़ यहाँ पे बिल्कुल नहीं थी, वहाँ बेसिक फैसिलिटीज़ की कमी थी। Ten thousand rag pickers live there. How many rag pickers? Ten thousand जो रेग पिकर्स थे वो यहाँ रहते थे विदाउट एन आइडेंटिटी, बिना किसी पहचान के, बिना किसी परमिट के, but with ration cards that get their names on voters list. लेकिन उनके पास राशन कार्ड थे। राशन कार्ड क्यों थे बच्चों? क्योंकि राशन कार्ड की होने की वजह से उनके नाम वोटर्स की लिस्ट में शामिल किए जाते थे, इंक्लूड किए जाते थे, and enable them to buy grain, और जिसकी वजह से वो लोग थोड़ा जो अनाज वगैरह जो गवर्नमेंट हमें प्रोवाइड करवाती है पुअर पीपल को, तो वो उसे ख़रीद सकते थे, वो वहाँ से ले सकते थे अगर उनके पास राशन कार्ड है। They lived in structures of mud, वो जो मिट्टी का, मिट्टी के जो बने हुए ढांचों में रहते थे। They lived in structures of mud, वो मिट्टी के जो ढांचे हैं उसमें रहते थे। कौन भला? रैग पिकर्स। कहाँ रहते थे? सीमापुरी में। They had roofs of tin and tarpaulin, और जो उनकी जो ये था सीमापुरी के लोग, वहाँ पे जो फैसिलिटीज़ थी वहाँ पे ये सब था वहाँ पे, और वो ऐसे रहते थे बिना किसी सीवेज के, ड्रेनेज के, एक मतलब बिल्कुल बदबूदार जगह पर। For rag pickers garbage to them is gold, only a source for their survival. Rag pickers के लिए जो गार्बेज था गोल्ड था। ये क्वेश्चन आ सकता है क्यों गोल्ड था भाई? क्योंकि ये ओनली ए सोर्स, ये एक सोर्स था उनके सर्वाइवल का, उनकी आजीविका का, उनके जीने का। They search for something valuable in the garbage. ये जो रैग पिकर्स थे ये लोग गार्बेज में से कुछ वैल्यूएबल ढूंढते थे एंड सोल्ड इट, और उसे बेच देते थे फॉर ए लिटिल मनी, थोड़े से पैसों के लिए, और फिर उससे जो भी उनसे बन पड़ता था वो अपनी दाल रोटी का गुजारा करते थे। Author here says ironically for them rag picking has become a fine art. यहाँ पे ऑथर बड़े व्यंग्यात्मक रूप से कहती हैं उनके लिए कि रैग पिकिंग जो है उनके लिए एक फाइन आर्ट, एक कला बन गई है। Because they knew where they had to go for rag picking, क्योंकि वो अब अच्छी तरह समझते थे कि उन्हें रैग पिकिंग के लिए, कचरा बीनने के लिए कहाँ जाना है। व्हाट टू कलेक्ट, वो समझने लग गए थे कि उन्हें कलेक्ट क्या करना है। हाउ टू कैटेगराइज, क्या चीज़ों को श्रेणीबद्ध करना है। सब चीज़ें वो ले आते थे अपने झोले में डालकर, अपने वो प्लास्टिक वाले बैग में डालकर। एंड वेयर टू सेल, और उसे कहाँ बेचना है, ये सब वो जानते थे। Garbage for the children it is wrapped in wonder. But बच्चों, आ, उन बच्चों के लिए यानी कि रैग पिकर्स जो बच्चे थे उनके लिए जो गार्बेज था वो एक आश्चर्य से लिपटा हुआ था। वो कैसे था? क्योंकि बच्चे वो उन्हें एक्सपेक्टेशन नहीं होती थी कि उन्हें वहाँ कुछ अच्छा मिलेगा, और कभी-कभी कचरा बीनते बुनते उन्हें एक अनएक्सपेक्टेड चीज़ मिल जाती थी और वो बड़े हैरान होते थे, अरे वाह ये मिल गया। जैसे एक, एक रुपये का सिक्का ही मिल गया, एक रुपये का कॉइन मिल गया, कभी-कभी दस रुपये का नोट मिल गया, तो बहुत बहुत ज़्यादा यूँ सरप्राइज्ड और बहुत खुश होते थे वो इन छोटी-छोटी बातों से कि अरे वाह आज तो बात बन गई, है ना। तो ये it is wrapped in wonder. तो गार्बेज क्या था उनके लिए? एक वंडर होता था। गार्बेज फॉर द एल्डर्स, अब एल्डर्स के लिए क्या था? It is a means of survival. उनके लिए सिर्फ और सिर्फ आजीविका का एक साधन था। वो कचरा बीनते थे और उन्हें कैटेगराइज करते थे और बाज़ार में जाकर बेच आते थे। ऑथर टोल्ड, यहाँ लेखिका बताती हैं, now Sahib began to work in a tea stall for eight hundred rupees. अब वो यहाँ बता रही हैं कि एक दिन उन्होंने साहिब को देखा कि वो टी स्टॉल के बाहर खड़ा था और तो उन्होंने उससे पूछा, तो साहिब ने उनको बताया कि उसने इस टी स्टॉल पर काम करना शुरू कर दिया है। How many rupees he got there? Eight hundred rupees. उसे सिर्फ आठ सौ रुपये मिलते थे बच्चों। कितने रुपये? आठ सौ रुपये। साहिब काम तो करने लग गया था टी स्टॉल पर, but he lost his freedom. उसने अपनी फ्रीडम खो दी थी। Now the work was burden for him. उसके लिए ये काम बर्डन था। बर्डन क्यों था? क्योंकि पहले तो वो अपनी इच्छा से, अपनी विलिंग से जहाँ जी आया अपना बैग उठाया और चल दिया, है ना। जहाँ मन नहीं हुआ तो बैठ गया। चिड़ियों की चर्पिंग सुनने का, बर्ड्स की चर्पिंग सुनने का मन करा तो वो वहाँ बैठ गया। तो लेकिन अब वो कर नहीं सकता था, बिकॉज यहाँ अब उसका मालिक था। जो काम वो उसका ऑनर कहता था वो उसे करना पड़ता था। He lost his carefree look. उसके केयर फ्री लुक, जो मस्ती वाला जो उसका, जो गेस्चर्स थे, उसके फेस के लुक थे, वो ख़त्म हो गए थे। He was no longer his own master, क्योंकि अब वो अपना मालिक, खुद का मालिक नहीं रहा था, क्योंकि अब उसका मालिक और कोई था। वो कौन था? टी स्टॉल का ऑनर, जिसके अंडर में वो काम कर रहा था वहाँ। The steel canister seems heavier than the plastic bags. वो स्टील का जो कैनिस्टर था वो उसे प्लास्टिक बैग से बड़ा ज़्यादा हैवी लगता था। बिकॉज क्यों हैवी लगता था? क्योंकि प्लास्टिक बैग उसका खुद का था और जो कनिस्टर था स्टील का वो टी स्टॉल ऑनर का था, टी स्टॉल के मालिक का था और उसके इंस्ट्रक्शंस के और उसके अंडर में उसे काम करना पड़ता था। Steel canister was burden to him, और इसी तरह से स्टील कनिस्टर उसके लिए बोझ था और ये जॉब भी उसके लिए बोझ थी। ही वाज नॉट हैप्पी, वो खुश नहीं था। तो बच्चों ये था लाइफस्टाइल साहिब का। They have accepted these things. ये लोग क्या होते हैं कि इन्होंने अपने जीवन को, अपना भाग्य इसी को डेस्टिनी मान लिया होता है कि ठीक है जी, हमें तो ऐसा ही जीवन मिला है और हमें ऐसे ही जीना है। और ये किस कारण होता है? Because of lack of education. Education की कमी के कारण है और मेन रीज़न पावर्टी। पावर्टी है तो हम एजुकेशन के बारे में सोच भी नहीं सोच नहीं पाते, तो इनका एक्सप्लॉयटेशन भी होता रहता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें क्या करना चाहिए, society should undertake welfare schemes.
सोसाइटी को कुछ वेलफेयर स्कीम्स चलानी चाहिए, आई थिंक मोबाइल स्कूल्स चलाने चाहिए कि जहाँ भी बच्चा रुके वहाँ पे एक मोबाइल स्कूल हो। मोबाइल समझते हो ना, चलता फिरता स्कूल उनके लिए खोले जाने चाहिए। और जो चाइल्ड लेबर करवाते हैं उनके अगेंस्ट स्ट्रिक्ट एक्शन लेने चाहिए। Strict action should be taken against those people who keep child labour labourers. जो बच्चों को अपने यहाँ पे जॉब करवाते हैं उनके अगेंस्ट एक्शंस लेने चाहिए। मेन रीज़न तो पावर्टी दूर हो और एजुकेशन हर किसी को मिले, तभी ये संभव हो पाएगा। ठीक है बच्चों, आप लोगों ने सुना, समझा, थैंक यू।